Hi everyone, welcome back to my channel. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का मेरे चैनल से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सो, आज हम बनाएंगे बहुत ही क्रिस्पी सा और झटपट बन जाने वाला नाश्ता जो आप कभी भी सुबह शाम पाँच से दस मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. मैं बहुत अच्छी कुक तो नहीं हूँ but you can manage with it. So अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.
So friends, बिना किसी देरी के रेसिपी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक बड़ा बॉल ले लेना है। बॉल में मैंने करीब 10 से 11 आलू उबाल लिया था। आप अपने अकॉर्डिंग आलू बढ़ा सकते हैं। तो आलूओं को अच्छे से उबाल के छील लेना है और इसमें हम डालेंगे करीब पाँच से सात कली लहसुन को छोटे पीसेस में कट करना है और साथ ही हम इसमें डाल देंगे मिर्ची। तो मिर्ची अगर आप कम खाते हैं तो आप कम डाल सकते हैं या फिर आप लाल मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने एक बड़ी प्याज कट कर लिया था, इसको भी हम डाल देंगे। सो, इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं होगी और वही सारे इंग्रेडिएंट्स जो आपके घर में होंगे वही सब आप यूज़ कर सकते हैं इसमें। अब हम कटी हुई धनिया ढेर सारी डाल देंगे। अगर आपके पास सफ़ल मटर है या फिर मटर का सीज़न चल रहा है तो आप मटर भी इसमें ऐड कर सकते हैं और पनीर पसंद है तो आप इसमें पनीर भी थोड़ा क्वांटिटी में ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लोर। तो करीब चार बड़े चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर डाल दिया है। कॉर्नफ्लोर से ये बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होगा। और साथ ही मैंने यहाँ एक चम्मच सूजी डाला है। सूजी बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चावल का आटा यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स आपने डाल देना है इसमें। इसके साथ मैंने चिली फ्लेक्स रखा हुआ था, इसको भी हम डाल देंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ धनिया पाउडर डाला है और एक छोटे चम्मच मैंने यहाँ साबुत जीरा डाल दिया है। जीरा के साथ हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और अच्छे से इसको फोड़ के मैश करेंगे, बिल्कुल इस तरह बना लेंगे। सो, थोड़ा सा तेल लगा के हम इसको सॉफ्ट कर लेंगे, नहीं तो ये थोड़ा सा चिपक से चिपकने जैसे लगता है, बट ये ठीक से अच्छे से तेल लगाने से ये हाथ में बंधने लगेगा। तो बिल्कुल इस तरह आपको लोइयाँ लेनी है और आराम से ये लंबा हो जाएगा। आप चाहें तो कोई शेप दे सकते हैं, रेक्टेंगल या फिर आप इसका सर्कल टाइप में बिस्किट टाइप का शेप दे सकते हैं। बट अगर आपको और जल्दी चाहिए तो आप बिल्कुल ऐसे ट्राई कर सकते हैं। आपको लोइयाँ लेनी है, लंबे में आपको कर देना है और आप इसको या तो चाकू से कट कर लीजिए या तो आप बड़ी कैंची से बिल्कुल इस तरह कट करके इसमें डाल सकते हैं। ध्यान रहे कि तेल गर्म होगा तो आपको आराम से इसमें डालना है। सो, एक बार में ही आप कई सारे बना के ये पकौड़े तैयार कर सकते हैं।
तो फटाफट ये झटपट रेडी भी हो जाएगा और ये खाने में अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होता है और ऊपर से क्रिस्पी होता है। तो बिल्कुल खाने में ये ऐसा लगता है कि जैसे कि इसमें चीज़ पड़ी हुई है, तो चीज़ इतनी सॉफ्ट होती है, बिल्कुल आलू और कॉर्नफ्लोर ऐसे ही हो जाता है इस पकौड़े में। So slow to medium flame पे हम अच्छे से इसको छान लेंगे। थोड़ा सा ये डार्क ब्राउन, थोड़ा सा रेड ब्राउन कलर जब हो जाए बिल्कुल इस तरह, तो आपको इसको निकाल लेना है। सो फ्रेंड्स, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली वीडियोस मिलती रहे। सो, बाकी बचे हुए भी पकौड़े मैं ऐसे ही छान लूँगी। तो आप इसको स्नैक्स के टाइम पे बना सकते हैं और झटपट ये बन के तैयार हो जाएगा और आप छोटे बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगा। तो मेरे घर में तो मेरे भतीजे ने इसको बहुत खाया है, बहुत अच्छा लगा उसे। तो बिल्कुल ये बन के तैयार हो गया है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको पसंद आए वीडियो या फिर नहीं भी पसंद आए तो कमेंट करना ज़रूर आपको करना चाहिए, जिससे कि मुझे पता चले कि कमियां कहाँ रह रही हैं। सो अब हम बना के इसको सर्व कर देंगे और चाय के साथ और टोमेटो केचप के साथ मैं यहाँ सर्व कर रही हूँ। आप चाहें तो चटनी भी बना के इसमें रख सकते हैं और ये खाने में बहुत ही अच्छा होता है। आप देख सकते हैं, मैं फोड़ के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए कितना इजीली, कितना सॉफ्ट, आपको पता ही चल रहा हो, ये बहुत ही सॉफ्ट है अंदर से और खाने में भी बहुत अच्छा है। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। ये।